नमस्कार दोस्तों, मैं Sanjay Kumar, my garden channel में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, आप ये देख रहे हैं, ये सीजनल Flower plants है, उनकी कटिंग लगाई हुई है। मोस्टली भी जितने सीजनल Flower plants है, उनकी कटिंग लगाकर आप नए प्लांट है तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये तीन, दो तीन प्रकार के जो हमारे Flower plants है, उनकी कटिंग लगाई है। एक तो है Dahlia, एक है Marigold और एक है Kalanchoe. तो ये तीनों तीनों प्रकार की कटिंग हमने अलग अलग दिन लगाई थी। तो इनको लगभग पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं, क्योंकि मैंने अलग अलग लगाई थी। तो कुल मिला के पंद्रह से बीस दिन इनको हो गए हैं। तो दोस्तों, कटिंग कैसे लगाते हैं या इस, इनकी कटिंग हमने कैसे लगाई, तो इसके लिए मैं आपको पीछे ले चलता हूँ और बताता हूँ कि हमने ये कटिंग कैसे लगाई है। तो दोस्तों, आप ये देख रहे हैं, ये है Kalanchoe. तो आपके पास Kalanchoe का प्लांट है या फिर आप नर्सरी से लेकर आ सकते हैं। अगर आप नर्सरी से लेके आते हैं तो ऐसा प्लांट लेके आएँ जिसमें काफ़ी ब्रांचें हो, ताकि आप उनकी कटिंग है लगा सकते हैं। तो ये Kalanchoe है, इसकी कटिंग हम लगा रहे हैं। तो इसकी हम ये कटिंग है ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इसकी दो कटिंग ली है और इनको आप कोई भी डिस्पोजल हो या कोई छोटे से पॉट हो, छोटे छोटे Grow बैग हो, उसमें लगा सकते हैं। तो उसमें नीचे ओल होने ज़रूरी है ताकि उसमें पानी उसमें पानी रुके ना। तो हमने ये दो डिस्पोजल लिए हैं, तो इनमें हम लगाएंगे। और इसमें हमने देखे नीचे सुराख किए हुए हैं और इसमें मैं जो नॉर्मल Garden सॉइल है वो यूज कर रहा हूँ। नॉर्मल Garden सॉइल है ये। तो इस प्रकार इसमें भरकर जो कटिंग है उसको ऐसे लगा देंगे और इसमें पानी डाल देंगे। अच्छी तरह पानी देने के बाद इसको हम रख देंगे। तो इसी प्रकार दूसरा प्लांट है। तो दोस्तों, ये है Dahlia. तो इसकी भी हम तीन चार कटिंग है ले लेते हैं और इस प्रकार ये तीन चार कटिंग हमने इसकी ले ली है। और इनको हम जो सैंड है, रिवर सैंड, सैंड जो कंस्ट्रक्शन में काम आती है वो सैंड है, ओनली सैंड है और कुछ भी नहीं है, उसमें इसको हम लगाएंगे। तो जो सैंड में क्या होता है कि ये बिल्कुल सॉफ्ट होती है, जो रूट है बिल्कुल आसानी से बन जाती है। तो सिंपल जो Garden सॉइल है उसमें भी लगा सकते हैं, लेकिन जो रेत है उसमें लगाए तो काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि रूट है जल्दी बन जाती है, बिल्कुल सॉफ्ट होती है। तो यहाँ पर हम जो सैंड है वो ली है और इस प्रकार ये हमने ये छोटे से पॉट में ये चार कटिंग है इसकी लगा दी है और पानी इसमें दे देंगे। तो पानी का ध्यान रखें कि ओवर वाटरिंग ना करें, इसमें नमी बनी रहे इतना ही पानी दें, ओवर वाटरिंग ना करें। जब जो आपकी मिट्टी या सोइल ड्राई होने लगे तभी इसके अंदर पानी दे। अगर नमी है तो और पानी ना दे। ओवर वाटरिंग से आपकी जो कटिंग है वो गल जाएगी। तो पानी का ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग ना करें, नमी इसमें बनाए रखें। तो इस प्रकार पानी देने के बाद इसको भी हम रख देंगे। तो दोस्तों ये है Marigold और इस Marigold की भी हम तीन चार कटिंग है ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इसकी ये तीन चार कटिंग है ले ली है। तो इसको भी जैसे हमने Dahlia लगाई थी सैंड में, इसी प्रकार इसको भी हम सैंड में लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने सैंड ली है और ये डिस्पोजल लिए हैं चार, तो इनको हम डिस्पोजल में लगाएंगे। तो इनमें हम सैंड भर लेते हैं और ये कटिंग है इसमें लगा लेते हैं। जैसे हमने Dahlia की लगाई थी सेम इसको ऐसे ही लगाएंगे। और कटिंग लगाने के बाद इसको हम पानी देंगे और पानी देने के बाद इसको रख देंगे। और जैसे मैं बताया कि और वाटरिंग नहीं करेंगे, इतने ही पानी देंगे कि इसमें नमी बनी रहे। तो इस प्रकार लगाने के बाद इसको हम रख देंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि इन कटिंग को लगाए हमें पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं। तो कुछ की जो पुरानी पत्तियां हैं गिर गई है और कुछ नई पत्तियां हमें दिखाई दे रही है। तो आज हम इन तीनों कटिंग निकाल कर देखेंगे कि इनमें रूट आई है क्या नहीं। तो सबसे पहले ये Kalanchoe, Kalanchoe में हम देखेंगे निकाल कर कि इसमें रूट बन गई है। तो यहाँ पर हमने ये Kalanchoe की कटिंग निकाली है बाहर और इसमें जो रूट है वो बन गई है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं थोड़ी मिट्टी लगी है इस पर, तो इसके लिए ये थोड़ा साफ दिखाई नहीं दे रहा, तो मैं धो के भी दिखा दूंगा इसको। तो इसमें रूट है वो बन गई है। और, और दूसरा अब ये Marigold है, इसमें देखेंगे तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। ये थोड़ी सी जो सैंड है उसमें बिल्कुल आराम से निकल जाएगी। तो इसमें जो रूट है वो बिल्कुल साफ़ दिखाई दे रही है, जैसे आप देख रहे हैं। तो इसमें जो रूट है बिल्कुल साफ़ दिखाई दे रही है, तो इसमें भी रूट है वो बन गई है। अब मैरी, अब सॉरी, अब Dahlia, अब Dahlia में देखते हैं कि रूट बन गई है नहीं। तो इसमें भी दोस्तों रूट बन गई है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इनको हम धो लेते हैं तो बिल्कुल साफ़ दिखाई देगी रूट। तो यहाँ पर हम इसको धो लेते हैं एक बार।
तो दोस्तों, इनको धोने के बाद आपको जो रूट है वो साफ़ दिखाई दे रही है। जैसे देख रहे हैं आप ये Marigold में, Dahlia में और ये Dahlia में और ये Kalanchoe. Kalanchoe में थोड़ी हमने ये मिट्टी में लगाई थी, इसलिए थोड़ी साफ़ नहीं आई दिखाई दे रही है आपको। लेकिन जो रूट इसमें बन गई है, जैसे आप देख रहे हैं ये वाइट वाइट सी ये साइड में, तो ये रूट इसकी बन गई है। तो यहाँ पर जो तीनों कटिंग है उसमें रूट आ गई है। तो इस प्रकार आप मोस्टली जो Flower plants है उनको कटिंग लगाकर दूसरे प्लांट है तैयार कर सकते हैं। तो बिल्कुल आसानी से कटिंग लग जाती है। थोड़ा सा पंद्रह से बीस दिन लगता है टाइम इसमें। और जब ये इनमें रूट आ जाए तो आप दूसरे पॉट में इसको शिफ्ट कर कर एक नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप इस प्रकार आसानी से कटिंग लगाएँ और एक नया प्लांट तैयार करें। Thank you watching for this video.